दुनिया को मुहंबत के अन्मोल निशानी ताज महल देने वाले सहनसा साजहां को जिन्रिकी के अंतिम आठ वर्स कैड में बिताने पड़े थे उसे उसकी ही बेटे औरंजेब में आगरा किले में बंदी बना लिया था मुसंबन बुझ से अपनी बेगम मुम्ताज महल के मगबरी को देखती हुए उसने अन्तिम सांसे ली थी साजहां का ये किस साग गाइड से फुनाते हैं तो इस दास्ता को सुनकर परेटक भावुक हो जाते हैं साजहां की बिमार पढ़ने की पाद उसके पुत्र में सत्ता के लिए संगर्स हुआ था साजहां अपने बड़े पुत्च दराशी को को अपने पाद कर्दी पर बैठाना चाहता था सता के लिहोए संगर्स में औरंग जेप की विजय हुई और उसने दराशी को कुम मरवा दिया साजहा को उसने वर्ष 1658 में आगरा किले में बंदी बना लिया बंदी काल में साजहा आगरा किले स्थित मुसंबन बुर्ज से ताजमेल को निहारा करता था यही जनवरी 1664 में उसकी मौत हो गई बेंतिहाग खोबसुरत मुसंबन बुर्ज का निर्माज साजहा ने सभेज संगमर्मर से करवाया था अश्ट कोरी मुसंबन बुर्ज यमुना किनारे की तरफ बना हुआ है किले में सबसे अधिक उचाई पर बना ये भवन पूरी मुखी है हाला कि मुसंबन बुर्ज में परेटको का प्रिवेश प्रजगंध है वे बाहर से इस मारक दे सकते हैं खाय की तरफ होने से सुरच्छा कारणों की दिस्ती से इसे एसाई ने बन कर रखा है अधिन ताम नूस्ट विरो रिपोर्ट